नमस्कार, स्वागत है आपका खास बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। खबर जन्नत की वादी Jammu Kashmir की राजधानी श्रीनगर से है, जहां जैसे ही मौसम ने करवट बदली वैसे ही ठंड में अपना प्रकोप दिखाना भी शुरू कर चुकी है। बर्फ की सफेद चादर में लिपटी वादियों की रानी श्रीनगर में एकदम अद्भुत नज़ारा देखने को मिल रहा है। इस दौरान कश्मीर घाटी में श्रीनगर समेत कई इलाकों में बर्फबारी हुई। इस महीने घाटी में तीसरी बार बर्फबारी हुई है और आसमान में बादल छाए रहने की वजह से न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। मौसम विभाग के अधिकारियों ने ये जानकारी दी। इससे पहले कश्मीर में तीन जनवरी से लगातार चार दिन तक भारी बर्फबारी हुई थी। वहीं नौ जनवरी को मध्य बर्फबारी हुई। अधिकारियों के मुताबिक उत्तरकाशी के प्रसिद्ध स्की रिजॉर्ट गुलमर्ग में करीब दस इंच तक बर्फबारी हुई है। इस बर्फबारी का सैलानियों ने जमकर लुत्फ उठाया। इतना ही नहीं, कुपवाड़ा में तीन इंच और दक्षिण कश्मीर के कांजीगुड़ में एक सेंटीमीटर और श्रीनगर में शून्य दशमलव दो सेंटीमीटर बर्फबारी दर्ज की गई। अधिकारियों ने बताया कि घाटी और जम्मू क्षेत्र की ऊंचाई वाले अन्य क्षेत्रों में बर्फबारी हुई है। श्रीनगर जम्मू राष्ट्रीय राजमार्ग के जवाहर सुरंग के दौरान हिस्सों में भी बर्फबारी देखी गई है। मौसम विभाग के मुताबिक कश्मीर के मैदानी इलाकों और Jammu Kashmir के पर्वतीय इलाकों में हल्की सी मध्य बर्फबारी हो सकती है। वहीं जम्मू के मैदानी इलाकों में बारिश और गरज के साथ छींटे पड़ने का पूर्वानुमान भी जता दिया गया है। विभाग ने बताया कि घाटी के दूरदराज इलाकों में खास तौर पर पर्वतीय क्षेत्रों में भारी बर्फबारी की संभावना है। विभाग ने कहा है कि इस महीने के अंत तक मौसम के शुष्क बने रहने की संभावना भी जता दी है। घाटी में आसमान में बादल छाए रहने की वजह से लोगों को ठंड से थोड़ी राहत तो मिली है और घाटी के ज़्यादातर स्थानों पर तापमान इस मौसम के हिसाब से सामान्य दर्ज किया गया है। श्रीनगर में तापमान शून्य से दो डिग्री सेल्सियस नीचे गया है, जबकि गुलमर्ग में शून्य से चार दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस नीचे रहा है। पहलगाम में तापमान शून्य से एक दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया। कश्मीर अभी चिल्लाई कला की चपेट में है। यहाँ चालीस दिन की अवधि है जिसमें कड़ाके की सर्दी पड़ती है और घाटी शीतलहर की चपेट में होती है और तापमान शून्य से कई डिग्री सेल्सियस नीचे चला जाता है। ऐसी स्थिति में यहाँ के जलाशयों और पाइपलाइन में पानी जमने लगता है। वहीं इस अवधि में बर्फबारी की संभावनाएं खास तौर पर ऊंचाई वाले क्षेत्रों में सबसे ज्यादा होती है। चिल्लाई कला इकतीस जनवरी को खत्म होगा। इस खास बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।